Hello everyone, I am Dr. Shilpi Bhadani. I am a plastic surgeon and I practice at SB Aesthetics, Gurugram, India. आज का जो टॉपिक है वो lip enhancement के ऊपर है। वैसे तो लिप पे हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और आप लोगों ने उन वीडियोस को बहुत पसंद भी किया है, लेकिन आज हम सिर्फ lip enhancement के बारे में डिस्कस करेंगे और lip enhancement हम किन-किन तरीकों से कर सकते हैं। जो सबसे पॉपुलर तरीका है lip enhancement का वो सबको पता है और वो है hyaluronic acid fillers या lip fillers या डर्मा फिलर्स। बहुत सारे नाम से लोग इनको जानते हैं और पॉपुलराइज भी बहुत अलग-अलग नामों से हैं ये। तो जो लिप फिलर का प्रोसीजर है उसमें सबसे कॉमनली जो चीज़ यूज़ होती है वो ये है hyaluronic acid. अब ये hyaluronic acid क्या है? डर्मल फिलर्स पे भी हमने एक वीडियो बनाया है जो कि एक डिटेल्ड वीडियो है जिसमें मैंने सिरिंजेस भी दिखाए हैं और वो फिलर कैसा दिखता है वो भी बताया है। लिप फिलर भी वैसे ही एक डर्मल फिलर है और उसी तरह के सिरिंज में आता है और उसमें hyaluronic acid होता है। अब ये hyaluronic acid हमारे बॉडी में वैसे भी नेचुरली प्रेजेंट होता है। जैसे जैसे हमारी एजिंग होती है वैसे वैसे ऑब्वियसली लिप का वॉल्यूम घटता है। तो हम देखते हैं कि थोड़े से रिंकल्स या श्रिवल्ड लुक जो कहते हैं, सूखे से लिप हो जाते हैं। जैसे हम अगर अपने यंगर डेज़ को याद करते हैं तो हमें लगता है कि हाँ वो लिप प्लम्प थे और धीरे धीरे उतनी वॉल्यूम नहीं रह गई। तो ये hyaluronic acid और कोलेजन की कमी से होता है। इस कमी को hyaluronic acid fillers बहुत ही प्रॉपरली और बहुत अच्छे तरीके से बहुत क्विकली फिल करते हैं। तो इसमें जैसे अगर आप ये देखेंगे पिक्चर्स तो ये जो ऊपर वाली पिक्चर है उसमें लोअर लिप तो ठीक है लेकिन अपर लिप लोअर लिप के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा श्रिवल्ड है। तो अलग-अलग प्रॉब्लम स्टेटमेंट के साथ आते हैं लोग। कुछ अ, लोगों का ये मानना होता है कि उनके दोनों ही लिप्स में वॉल्यूम की ज़रूरत है, किन्हीं को बस सिर्फ एक लिप पे वॉल्यूम की रिक्वायरमेंट लगती है, या फिर लोगों को लगता है कि नहीं हमेशा से ही लिप्स थिन हैं और ओवरऑल फेस के प्रोपोर्शन में नहीं जा रहे तो हमें ओवरऑल लिप वॉल्यूम इंक्रीज़ करवाना है, या लिप डेफिनेशन नहीं है तो लिप को प्रॉपरली डिफाइन करना है, या डेफिनेशन तो है लेकिन वॉल्यूम नहीं है तो वॉल्यूम लाना है। तो मल्टीपल प्रॉब्लम स्टेटमेंट से लोग आते हैं मेरे पास लिप का जो वॉल्यूम है उसको करेक्ट करवाने के लिए। असेसमेंट में हम यूजुअली क्या देखते हैं? असेसमेंट में अगेन हमेशा एक ही तरह से फिलर हम नहीं कर सकते और हमें इंडिविजुअलिटी का बहुत ध्यान रखना होता है। कभी भी कोई भी प्लास्टिक सर्जरी, कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स कुछ भी करें, हमें इंडिविजुअलिटी का बहुत ध्यान रखना है। वन साइज फिट्स ऑल कभी भी लागू नहीं होता। Cosmetic surgery, plastic surgery, aesthetic surgery या फिर कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट्स में भी हमें इसमें ध्यान रखना है कि हमारी ट्रीटमेंट्स जो हैं वो टेलर मेड हो, इंडिविजुअलिस्टिक हो और तभी हम उनको नेचुरल रिजल्ट्स दे पाएंगे। तो अगर हम डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ लिप्स को देखें, हमारे बहुत सारे पोस्ट्स हैं हमारे इंस्टा हैंडल पे और लोगों ने बहुत लाइक भी किया उन पोस्ट को। मैं रेगुलरली भी पोस्ट करती हूँ, जैसे हम जब हम कभी प्रोसीजर भी कर रहे होते हैं तो प्रोसीजर वीडियोस भी हैं उस पर, तो आप उनमें देख सकते हैं कि lip fillers हम कैसे करते हैं। लेकिन जैसे अब हम इन दोनों लिप्स की जो कंपैरिजन की बात है, ये अलग अलग पेशेंट्स हैं, लेकिन इसमें अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि ठीक है अपर लिप की वॉल्यूम कम है और हमें सिर्फ अपर लिप में वॉल्यूम चाहिए, लेकिन अगर हम सिर्फ अपर लिप का वॉल्यूम देंगे तो क्या होगा कि लोअर लिप उसके कंपैरिजन में कम लगने लगता है। तो यहाँ पे बात आती है लिप रेशियो की, हमें लिप रेशियो भी प्रॉपरली मेंटेन करना है। तो इसलिए मैंने इसमें दोनों में फिलिंग की एंड ऑब्वियसली हम एक प्रोपोर्शनेट रिजल्ट पे पहुँचे। जो दूसरा अगर पेशेंट देखेंगे तो इसमें भी वही है कि लग रहा है कि अपर लिप की वॉल्यूम कम है और लोअर लिप में रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन हमने प्रॉपरली डिफाइन किया, क्यूपिड्स बो को डिफाइन किया और इनको अपर और लिप, अपर और लोअर लिप दोनों में ही लिप वॉल्यूम दिया है, बढ़ाया है। अब कुछ पेशेंट्स होते हैं जिनके लिप ऑलरेडी प्रोट्रूडेड हैं लेकिन उनको सिर्फ वॉल्यूम चाहिए, तो ऑब्वियसली हमें जो रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन है वो हम पहले से बताते हैं पेशेंट्स को कि ऑलरेडी आपके लिप प्रोट्रूडेड हैं, अगर हम वॉल्यूम देंगे तो लिफ्ट भी आएगा, प्रोट्रूजन भी आएगा। अब ये जो है ये इमीडिएटली आफ्टर है तो इसमें थोड़ा सा ओवरफिल्ड लग रहा है, लेकिन अगेन ये भी हमें ध्यान रखना है कि जो पेशेंट्स आ रहे हैं वो क्या चाहते हैं। अगर वो थोड़े ओवरफिल्ड लिप्स पसंद करते हैं तो हम अगेन हम उसको भी पॉसिबल करते हैं, बट विद द डिस्क्लेमर कि you know you may want to dissolve it later. और अगेन ये जो लिप फिलर का एडवांटेज या कोई भी फिलर प्रोसीजर का एडवांटेज भी यही है कि अगर आपको लगता है कि कुछ थोड़ी ओवरफिलिंग हो गई है या हमें थोड़ा सा टेक डाउन करना है रिजल्ट को, तो वो पॉसिबल है। हालांकि मेरे प्रैक्टिस में बहुत ही रेयर है कि मैं कभी फिलर अपना किया हुआ डिजॉल्व करती हूँ, क्योंकि we take an incremental approach. हम एक साथ दो एम एल ढाई एम एल फिल नहीं करते, वी गो इंक्रीमेंटली और धीरे धीरे करके हम उसको बढ़ाते हैं। अगर किसी को ज़्यादा फिलिंग चाहिए और लिप वॉल्यूम पहले से बहुत कम है तो उसके बाद हमें स्लोली हम उसको स्टेज वाइज इंक्रीज करते हैं। तो obviously this is immediately after, और इमीडिएटली आफ्टर में आप देखेंगे कि लिप ऑब्वियसली थोड़े ज़्यादा प्रोट्रूडेड लग रहे हैं अपर वाले, हालांकि इनको ये रिजल्ट बहुत पसंद आया, बट ये धीरे धीरे करके सेटल हुआ और बाद में ये दोबारा वापस आई अराउंड टू मंथ्स के बाद दोबारा से फिलर कराने के लिए। तो obviously individualistic demand, individualistic taste वो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें उन बातों का भी ध्यान रखना है कि पेशेंट क्या डिमांड कर रहे हैं और क्या चाह रहे हैं और वो सेफली पॉसिबल है कि नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा अपने वीडियोस में बताती हूँ कि सेफ्टी का सबसे पहले ध्यान रखना है। कोई भी माइनर प्रोसीजर के भी कॉम्प्लिकेशंस और रिस्क हो सकते हैं, ये समझना ज़रूरी है और हमें उनको कॉम्प्लिकेशंस को बहुत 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 मिनिमल रखना है। अगर नेचुरल lip enhancement की बात करें, अब जैसे जो ये पिक्चर है, इसमें आप देखेंगे कि ऑब्वियसली एसिमेट्री है, एक तरफ का लिप थोड़ा ज़्यादा दबा हुआ है, नीचे का लिप ऑलमोस्ट ठीक है बट ऑब्वियसली लग रहा है कि ड्राइड अप है और लिप डेफिनेशन नहीं है। तो इससे हमने लिप डेफिनेशन अचीव किया, अब जो लेफ्ट और राइट साइड की सिमेट्री को अचीव किया, अपर और लोअर लिप के प्रोपोर्शन को अचीव किया। तो ये अगेन ये रिजल्ट अचीव करने में हो सकता है दो सेशन भी लगे, इनमें हम लकी थे कि एक बार में ही अचीव हो गया, लेकिन कुछ माइनर करेक्शंस हमें बाद में भी करने पड़ सकते हैं। जो ये वाला भी जो इन इनमें भी हमने वही देखा कि अपर लिप की वॉल्यूम कम है और हमने अपर और लोअर लिप दोनों को प्रोपोर्शन में लाया and then we could achieve this result. So obviously lip filler is a very popular choice and the most easy way to get lip enhancement. So obviously this is number one in the choice of procedure for lip enhancement. What is the number two? Number two is lip fat grafting. Now lip fat grafting हम जब भी पेशेंट्स में करते हैं हम उनको बताते हैं कि ये एक नेचुरल रिजल्ट देगा, एक सटल रिजल्ट देगा। लिप फिलर से हम इसको कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि लिप फिलर में आप देखिए कि जब हम hyaluronic acid fillers करते हैं तो वो जो वॉल्यूम हमने डाला है वो वैसे ही रहता है, धीरे धीरे बॉडी उसको डिजॉल्व करती है और slowly over the period of a year और सो और समटाइम्स वन ईयर टू मंथ्स तक वो अगर पूरा जाने का वेट करें तो उतना टाइम लग जाता है। ज़्यादातर पेशेंट्स हमारे पास एट मंथ नाइन मंथ में वापस आते हैं और वो रिफिल कराना चाहते हैं तो हम उनको करते हैं क्योंकि वो रिजल्ट मेंटेन करना चाहते हैं। लेकिन अगर हम बिल्कुल छोड़ दें कि पूरा फिलर गायब हो जाए तो इसमें करीब एक से एक साल से सवा साल का टाइम लग सकता है कि पूरा फिलर चला जाए। तो जब हम lip Fat Grafting की बात करें तो सबसे फर्स्ट चीज़ है जो हमें ध्यान देने वाली है कि हम इसमें सटल रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, नेचुरल रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ओवर फिलिंग से कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि लिप में Fat Grafting जो है वो कम टिकता है। तो ये उन पेशेंट्स के लिए है जो एक सटल नेचुरल rejuvenation चाह रहे हैं, ना कि overfilled lips. Over time yes maybe we can achieve the overfilled lips also with fat grafting, but उसमें मल्टीपल स्टेजेस लगेंगे। Fat Grafting का प्रोसेस सिंपल प्रोसेस है, उसमें आपके ही बॉडी से थोड़ा सा fat निकालते हैं और उसके बाद उसको एक तरह से प्रोसेस करके प्योर बना के और फिर हम इंजेक्ट करते हैं उसी टाइम पे। इसमें स्वेलिंग थोड़ी ज़्यादा आती है और सेटल करने में भी टाइम लगता है। अब ये जैसे आप इनको देखेंगे तो इनके फुल फेस की Fat Grafting हमने की तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे फर्स्ट पिक्चर और सेकंड पिक्चर में आपको एक डिफरेंस नज़र आएगा कि सेकंड पिक्चर ज़्यादा रिजुवनेटेड है, तो आप ये डिफरेंस ऑटोमेटिकली आपको बेटर पता चल जाता है। अगर आप सिर्फ लिप की बात करें तो अगर आप देखें तो लिप फिलर जैसा इसमें नहीं है रिजल्ट, लेकिन फिर भी अगर हम कंपेयर करें फर्स्ट और सेकंड को तो ये लॉन्ग टर्म स्टेबल रिजल्ट है। मतलब ये जो फोटो है ये ऑलमोस्ट फाइव सिक्स मंथ्स के बाद की है Fat Grafting के, तो आप देख सकते हैं कि एक स्ट्रेच्ड और एक रिजुवनेटेड एक हेल्दी अपीयरेंस है lips पे, जिसमें जो श्रिवलनेस, जो श्रिवलिंग है वो कम हो गई है। तो ये हम देख सकते हैं इसमें।
अगेन ये जो पेशेंट हैं इनमें हमने multiple stage of fat grafting किया है। इनको एक स्पेशल तरीके का कंडीशन था जिसको हम लोग रोमबर्ग्स डिजीज़ बोलते हैं, और उसमें एक तरफ का जो फेस है वो थोड़ा सा दबा हुआ होता है, fat की कमी होती है, तो हमने सिमेट्री अचीव किया है इनमें। और अगर आप सिर्फ लिप की बात करें तो देखिए हमने इसमें lip fat grafting से ये अचीव किया है, हालांकि ये लॉन्ग टर्म में थोड़ा कम हुआ ये रिज़ल्ट। ये पेशेंट बाहर से हैं तो ऑब्वियसली हमें ये सिक्स मंथ सेवन मंथ्स में आके एक बार फॉलोअप करती हैं। अब हमने इनका ये सेकेंड स्टेज में अचीव किया है, जो ये भी आप देख रहे हैं इसमें भी एक स्टेज ऑफ fat grafting हो चुकी है, तो ये सेकेंड स्टेज का रिजल्ट है। तो ऑब्वियसली लिप में फैट ग्राफ्ट कम टिकता है और हमें एक रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखनी है कि rejuvenation होगा, ना कि overfilling. Overfilling with multiple stages में भी अचीव्ड। जो थर्ड प्रोसेस है वो है Lip Lift का प्रोसेस। अब Lip Lift क्या है? Lip Lift में क्या होता है कि हम जो नोज़ के नीचे का हिस्सा है उससे एक Bullhorn टाइप का स्किन निकालते हैं, इसको Bullhorn Lip Lift भी कहते हैं, और हम एक तरीके का पैटर्न स्किन निकालते हैं और उसके बाद उसको स्टिच कर देते हैं। तो जब ये स्किन जब हम हटा देते हैं और आपस में स्टिच कर देते हैं तो क्या होगा कि एक लिफ्टिंग हो जाती है और एक वॉल्यूम का अपीयरेंस आ जाता है। अगर आप इसमें देखेंगे तो ऑब्वियसली ये बहुत ही श्रिवल्ड है और ये जो लेंथ है अपर लिप की, ये मेन डिसाइसिव फैक्टर होती है कि हम Lip Lift कर सकते हैं या नहीं। जिनमें ये लिप लेंथ लंबा होता है, जो कि एजिंग से भी हो जाता है, जब ये लिप लेंथ ज़्यादा लंबा है तो एक सैड लुक आता है फेस पे, तो ऑब्वियसली हम उसको हम ये लेंथ कम कर सकते हैं एंड हमने इसमें fat grafting भी किया है, बट ऑब्वियसली इनकी रिक्वायरमेंट है कि और भी ज़्यादा फिल्ड लगे लिप्स, तो हमने बाद में भी इनका lip fat graft प्लान किया। एंड ऑब्वियसली अल्टीमेटली अगर पेशेंट को सेटिस्फैक्शन नहीं हो रही lip fat ग्राफ्ट से, तो हम उनको यही कहते हैं कि ठीक है फिर आप lip fillers ही कराइए और one year one and half years में आप lip fillers रिपीट कराइए ताकि आपका जो रिजल्ट है वो मेंटेन रहे। इसमें भी आप देखेंगे तो इसमें obviously after just after surgery ये बहुत अमेजिंग रिजल्ट अचीव हुआ है Lip Lift से, तो इनका हमने Lip Lift किया और lip fat grafting भी एक साथ ही किया है, लेकिन इस स्टेज से भी कम होता है रिजल्ट, मतलब ये धीरे धीरे सेटल करता है and obviously this is a very good post op result. तो ओवरऑल ये हैं lip enhancement के टेक्निक्स जिसमें कि definitely the most popular, the favourite procedure, lunch time procedure, no down time kind of procedure जो है वो लिप फिलर है और वो बहुत नेचुरल रिजल्ट्स प्रोवाइड करता है। टेलरिंग हो सकती है, आपको कितना चाहिए, कम चाहिए, ज़्यादा चाहिए, वो हम कर सकते हैं। स्टेजेस में हम पतले से पतले लिप को भी ज़्यादा वॉल्यूमिनस बना सकते हैं, लेकिन अगेन सेफ्टी का ध्यान रखते हुए।
आपने हमारे जितने भी यूट्यूब वीडियोस हैं lip fillers और बाकी भी फिलर्स पे, वो आपने बहुत पसंद किया है and that is why I thought that I should make a dedicated video on lip enhancement because we get so many cases for doing these procedures and we do it in and out. And thank you so much for the for the kindness and support you've shown towards our videos. और uh, आपने इतना लाइक और शेयर किया है हमारे वीडियोस को, उससे हमें बहुत इनकरेजमेंट मिलती है कि हम और भी ऐसे वीडियोस लेके आएँ आपके पास। और अब हम यूट्यूब पे भी लाइव रेगुलरली जाते हैं and it will be good if you can if you can join us in those live sessions and ask questions you know on a real time basis, it will be really good to answer them. So thank you so much. Do like and subscribe, do share our videos, and you can hit the bell icon for notifications so that you get notifications for the new videos. Thank you so much.